Hello friends, I am Aditya and you are watching Learning Experience with AK Oberoi और ये है चैप्टर 8 क्लास 10 के बच्चों के लिए the snail WEST BENGAL BOARD HINDI version में। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, मुझे ये भी बताइएगा कि अगली वीडियो कौन सी हो। सो चलिए william cowper के बारे में बात करते हैं। तो william cowper जो थे बहुत ही पॉपुलर पोएट थे, ठीक है, अपने समय के। कूपर ने क्या किया था कि जो एटीन सेंचुरी में नेचर पोएट्रीज के ऊपर लिखना स्टार्ट किया और उसका डायरेक्शन ही बदल दिया। वो कंट्री साइड और हमारे रोज़ का आम ज़िंदगी से रिलेटेड लिखते थे, एवरीडे लाइफ्स ऑफ पीपल, जो नॉर्मल दिन कैसे कटता है लोगों का, आम लोगों का ज़िंदगी कैसे बीतता है, उस चीज़ के ऊपर लिखते थे। Okay, his famous work, works includes Olney Hymns and the Task, उनके कुछ फेमस वर्क्स भी थे। सो, ये जो पोएम है इनका, इसमें उन्होंने ये बताया है कि एक जो स्नेल होता है, स्नेल का प्राइवेट वर्ल्ड जो होता है, स्नेल का जो खुद का जो ज़िंदगी होता है, स्नेल अपना ज़िंदगी कैसे बिताते हैं, कैसे पत्तों पर रह के अपनी ज़िंदगी बिताते हैं, ठीक है। तो एक एक चीज़ बताई गई है इस चैप्टर में, स्नेल कैसे अपनी ज़िंदगी बिताते हैं। To grass or leaf or fruit or wall, the snail sticks close, no fear to fall. तो यहाँ पर पोएट कह रहे हैं कि टू ग्रास और लीव्स और फ्रूट और वॉल, चाहे वो ग्रास हो यानी घास, चाहे वो लीफ हो यानी पत्ता, चाहे वो फ्रूट हो यानी फल, या फिर वो वॉल हो यानी दीवार। The snail sticks close nor fear to fall. जो स्नेल होता है वो हमेशा चिपका हुआ रहता है और उसे बिल्कुल भी गिरने का भय नहीं रहता, बिल्कुल डर नहीं रहता। As if he grew their house and all, और वहीं पे वो अपना आशियाना, अपना घर बनाते हैं together. Within that house secure he hides, और उनके साथ उनका जो घर रहता है, आप सब जानते होंगे उनके पीठ पे जो, अ, शेल रहता है वो उनका घर होता है। ओके, सो आपने स्नेल देखा है। सो स्नेल जो होता है वो उसके पीठ पे जो उनका घर होता है वो उसके अंदर सिक्योर रहता है और वो वहीं छिपे हुए रहते हैं। When danger imminent बिटाइड्स, जब कोई डेंजर आता है, जब कोई मुसीबत आता है, अ, एमिनेंट यानी कि एमिनेंट आप यहाँ देखिए लाइकली टू हैपन सून, जो, अ, बहुत ही जल्दबाजी में होता है, मतलब कि आपको लगता है कि, अ, अभी कहीं हो सकता है ये, यानी कि जब भी, ओके, जब भी कोई मुसीबत आता है, अ, when ever danger imminent, जब कोई मुसीबत आता है तो वो क्या करते हैं, उसके अंदर सिक्योर हो जाते हैं। ओके, उनसे अंदर सिक्योर हो जाते हैं, उसके अंदर छिप जाते हैं अपने शेल के अंदर। ऑफ स्टॉर्म और other harm besides of weather, या फिर आंधी तूफान आए या फिर कोई उन्हें हार्म करने की कोशिश करे तो वो उसके अंदर ही छिपे हुए रहते हैं। ओके, तो ये जो पैरा में कवि बताना चाहते हैं हाँ, कि give but his horns the slightest touch. वैसे हम सब जानते हैं कि स्नेल बहुत ही बेवकूफ़ जानवर होता है, बहुत बेवकूफ़ एक्चुअली इंसेक्ट होता है। सो, अ, वो अपना, वो सिर्फ चलते जाता है, चलते जाता है और उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता किसी चीज़ से, कोई एम नहीं है उसके लाइफ का। अ, बहुत बेवकूफ़ हमें लगता है ना ऐसे देख के कि अरे ये तो चल रहा है, हम कभी भी इसे मार सकते हैं, लेकिन एक्चुअली में ऐसा है नहीं।
क्यों नहीं है? क्योंकि उसके जो दो एंटीना होते हैं वो स्लाइटेस्ट टच देते हैं। मतलब कि अगर आप उसे सामने अगर जाते हैं उसके और आप उसे मारने की कोशिश करते हैं, आप उसे अगर टच भी करते हैं तो उसे पता चल जाता है। कैसे पता चलता है? क्योंकि उनके जो सर पे दो एंटीनाएं होती है, हॉर्न्स को एंटीना कहते हैं, वो उसे पहले ही बता देता है कि डेंजर आने वाला है, मुसीबत आने वाली है, ठीक है। His self collecting power is such, और उसका जो सेल्फ कलेक्टिंग पावर यानी पी ओ डब्ल्यू आर यानी कि P O W E R यानी पावर, ओके। सो यहाँ पे, अ, जो पावर होती है उसकी बहुत होती है, अपने सेल्फ कलेक्टिंग पावर यानी हिम्मत उसके अंदर बहुत होती है। He shrinks into the house with much displeasure, और वो क्या करते हैं कि श्रिंक हो जाते हैं यानी छोटे हो जाते हैं, सिकुड़ जाते हैं। कहाँ सिकुड़ जाते हैं? वो अपने जो पीठ पे जो घर लेकर चलते हैं ना, उसके अंदर वो श्रिंक कर जाते हैं, उनके अंदर वो घुस जाते हैं अपने घर के अंदर में जितना हो सके। डिस्प्लेजर, डिस्प्लेजर यानी कि आ, लेकिन उन्हें इस चीज़ में कोई खुशी नहीं मिलती है। जब आपको कोई चीज़ में खुशी नहीं मिलती है और ज़बरदस्ती आप करते हो तो डिस्प्लेजर। अब आपको ऐसा मानो कि आपको एग्ज़ाम सर पे, आपको सिलेबस कंप्लीट करना है, आपने आ, बहुत सारे चैप्टर्स मिस कर दिए इंग्लिश के, आपने स्टार्टिंग से कुछ नहीं पढ़ा, तो आप यहाँ पर फिर भी आपको पढ़ना पड़ेगा, तो आपका डिस्प्लेजर हो गया, आपका मन नहीं कर रहा है पढ़ने का, आप टेंस्ड हो लेकिन फिर भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो सबसे बेस्ट आइडिया है कि आप लर्निंग एक्सपीरियंस विद ए के ओबेरॉय में आओ और आप वीडियोस खोल कर देखो, क्योंकि साल के एंड तक आपको सारी वीडियोस मिल जाएगी। तो ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Where are he dwells, he dwells alone. So जहाँ भी, वेयर यानी कि जहाँ भी हो, ठीक है, वेयर एवर होता है एक्चुअली में, ये कहीं भी, ओके, जहाँ भी हो वो ड्वेल्स। ड्वेल्स यानी हम वो जो इधर उधर जो घूमते हैं ना, एक बार इधर एक साइड एक बार उधर, आप जैसे ड्रंकन पर्सन को आप जैसे देखते हैं वो जब वो होश में नहीं होता है तो वो कैसे ड्वेल करते हैं, एक बार इधर जाता है एक बार उधर जाता है, तो वैसे वो एक बार इधर एक बार उधर करके चलते हैं, तो वो अकेले ही चलते हैं। आप जैसे स्नेल जैसे ड्वेल करता है, आप देख रहे हैं जैसे कैसे स्नेल चल रहा है, तो ये अपना जो चल रहा है वो अकेले ही चलता है, अकेले, ओके, अलोन, अलोन यानी अकेला। Except himself has chattel none, तो except himself as chattel none, chattel यानी कि पर्सनल बिलोंगिंग्स, मतलब कि अपने पर्सनल बिलोंगिंग के साथ जाता है वो। पर्सनल बिलोंगिंग यहाँ पे उसके पास क्या है, ये जो आप जो शेल देख रहे हैं ना उसके पीठ पे, ये उसका पर्सनल बिलोंगिंग कहते हैं इनसे उनकी, ओके, यानी कि अपनी प्यारी चीज़, अपनी इंपॉर्टेंट चीज़। Well satisfied to be his own whole treasure, और वो बहुत ही सेटिस्फाई होते हैं कि उनके पास ये जो ट्रेजर है वो अपना ख़जाना अपने साथ लेकर चलते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि वीडियो और कितनी अच्छी हो सकती है, मुझे और क्या-क्या चीज़ करनी चाहिए वीडियो को और अच्छी बनाने के लिए। और हाँ, अगर आपको इसके क्वेश्चन आंसर्स चाहिए तो आप मेरे Instagram अकाउंट पे आ सकते हैं और वहाँ पे मैं नहीं कहूँगा कि आप मुझे फॉलो कीजिए, बट आप मुझे पिंग कर कर मेरे से क्वेश्चन के सॉल्यूशन मांग सकते हैं। आपके यहाँ पर दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है मेरे Instagram का लिंक, आप जाकर उसे देख सकते हैं। आप वहाँ से मेरे को पिंग कर से मेरे को टेक्स्ट करके अपने नोट्स मांग सकते हैं। Thank you for watching.